तो अब आ, किसके बारे में पढ़ेंगे? तो Mohammad Shah Rangeela के बाद जो अगला सुल्तान बनता है वो बनता है Ahmad Shah. कौन है? Ahmad Shah. 1748 टू 57, लगभग लगभग नौ साल तक ये सुल्तान रहता है, यानी कि एम्परर रहता है। कौन? Ahmad Shah. तो अब थोड़ा सा Ahmad Shah के बारे में लिखिएगा, लिखिएगा after death of Mohammad Shah Rangila in 1748 Ahmad Shah. अब वो था Ahmad Shah अब्दाली और ये है सिर्फ Ahmad Shah. तो जो नादिर शाह का बेटा है उसका नाम है Ahmad Shah अब्दाली, और जो Mohammad Shah Rangeela का बेटा है उसका नाम है Ahmad Shah. दोनों का नाम सेम है तो कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। पर्सियन किंग नादिर शाह के बेटे का नाम है Ahmad Shah अब्दाली और मुगल सुल्तान मोहम्मद शाह रंगीले का बेटा का नाम है Ahmad Shah. Ahmad Shah इन तो in forty Ahmad Shah became emperor but his beginning but his beginning was bitter. और क्यों? तो फिर वही due to the power struggle between किसके बीच में? नोबल्स। अब राजकुमारों के बीच में पावर स्ट्रगल नहीं हो रहा है, किसके बीच में हो रहा है? पावर स्ट्रगल या डोमिनेंस का पावर स्ट्रगल किसके बीच में? नोबल्स के बीच में। नोबल्स ऑफ कौन? तो एक है तुरानी और दूसरे हैं ईरानी फ्रैक्शंस। तो नोबल्स भी क्या है, दो हिस्सों में बट गए, एक तुरानी और एक ईरानी। हर कोई क्या है, अपने पूर्वजों के हिसाब से अपने आप को बांट लिया है, ठीक। नेक्स्ट पॉइंट लिखिएगा, हम्म, हाँ, खुद, खुद, हाँ लिखिएगा। थोड़ा सा Ahmad Shah का एक्सेप्टेंस भी लोगों को नहीं बर्दाश्त हुआ, ठीक है ना। Ahmad Shah सुल्तान बना तो कई लोगों को इसका एक्सेप्टेंस भी बर-, बर्दाश्त नहीं हुआ। क्यों? उसके पीछे रीजन है, लिखिएगा। Ahmad Shah born of Udham Bai, Udham Bai कौन थी? तो ए पब्लिक डांसिंग गर्ल। तो जो कोर्ट में एम्परर के सामने जो लड़कियां डांस वगैरह किया करती थीं, उसी में एक थी उधम बाई। तो क्या कहा अहमद, जो Mohammad Shah क्या है वो रंगीला था, तो अब डांसिंग गर्ल हैं तो जाहिर सी बात है एम्परर की बात ना मानने का सवाल नहीं पैदा होता। अगर एम्परर की बात नहीं मानोगे तो या तो निकाल दिए जाओगे या फिर क्या कहा जाता है वो, अरे मर्डर कर दिया जाएगा या जेल में डाल दिया जाएगा। तो फिर डांसिंग गर्ल भाई अपनी प्रवृत्ति समझ के उसको एक्सेप्ट किया। लेकिन इत्तेफाक ये था कि अहम, जो Mohammad Shah Rangeela है उसकी एक ही यही औलाद ही हुई Ahmad Shah, और इसके अलावा और कोई उसका, उसका और कोई वारिस पैदा ही नहीं हुआ। Ahmad Shah एक वारिस पैदा हुए, वो भी एक डांसिंग गर्ल के से, ठीक है। तो इस वजह से किसी के पास और कोई ऑप्शन था ही नहीं। और ऑप्शन में क्या था, सिर्फ और सिर्फ एक था यही ऑप्शन कि जो रॉयल ब्लड है उसी को राजा बनाना है। और हमें पता है कि ये क्या है, पितृआत्मक सत्ता है, पेट्रियोटिकल सोसाइटी, पिता के ही खून को माना जाता है। तो पिता का खून कौन है, Ahmad Shah, भले माँ कोई भी हो, ठीक है। तो इस वजह से Ahmad Shah क्या बन गया, सुल्तान बना। तो Ahmad Shah born of Udham Bai, a public dancing girl, was unable to cope with the disintegrating forces. तो जो ये नॉवेल्स के बीच में झगड़े चल रहे थे उसको ये कोप करने में, उसको संभालने में कुछ खास इसको सफलता नहीं मिली।
ठीक है, अब ये सब चीजें तो अपने यहाँ इसके दरबार में चली रही थी। इसी बीच में क्या होता है कि वो Ahmad Shah अब्दाली जिसको इन्होंने इसने हराया था जब ये रॉयल प्रिंस हुआ करता था और Mohammad Shah Rangeela सुल्तान हुआ करता था, तो सेवनटीन इससे पहले वाले अटैक में कब सेवनटीन थर्टी नाइन और उसके बाद देखा जाए तो कुछ समय बाद जब Ahmad Shah अब्दाली ने पहला अटैक किया था तो इसने हरा दिया था। अब वही Ahmad Shah अब्दाली दोबारा अटैक करेगा, तो लिखिएगा Ahmad Shah Abdali again invaded, again invaded India second time in 1749, third time in 1752। तो अभी तक Ahmad Shah अब्दाली का भारत पर तीन अटैक हमने देखा। पहला अटैक कब देखा? Mohammad Shah Rangeela के टाइम पीरियड में, ठीक है। दूसरा अटैक तो पहले अटैक में वो हार गया, दूसरा अटैक उसने किया Ahmad Shah के टाइम पर 1749, और फिर इसी के टाइम पर तीसरा अटैक कर दिया। तो टोटल क्या हुआ? Three attacks. लेकिन Ahmad Shah के टाइम पर कितने अटैक हैं? तो दो अटैक हैं। तो यहां ब्रैकेट में लिख लीजिए during Ahmad Shah reign Abdali attacked twice, दो बार अटैक किया है, ठीक है। लेकिन यहाँ थर्ड टाइम लिखा हुआ है, तो क्यों? क्योंकि पहला अटैक हम लोगों ने उसका फर्स्ट टाइम वाला देख रखा है। तो Ahmad Shah Abdali again invaded India, यहाँ पर लिख लीजिए ऐसे again invaded India, again invaded India, और यहाँ ब्रैकेट में थोड़ा सा जगह हो तो लिख लीजिएगा ट्वाइस, थोड़ा सा अगर जगह हो तो वहाँ लिख लीजिएगा ट्वाइस, दो बार।
तो दो बार तो Ahmad Shah के टाइम पर, लेकिन टोटल कितने हो गए? टोटल थ्री, टोटल थ्री बार, तीन बार। ठीक, तो अब Ahmad Shah अब्दाली बार बार अटैक कर रहा है और Ahmad Shah के पास इतनी पावर नहीं है, ना ही इतनी सेना है, और दूसरी बात उसके नोबल्स भी उसका साथ देने को तैयार नहीं है। तो भाई उसके पास एक ही ऑप्शन बचता है कि Ahmad Shah को जो चाहिए वो दे दो। यही हुआ ना भाई, हम कह रहे हैं कोई बार बार अटैक कर रहा है तो क्या करेगा, कोई ना कोई हमारा एरिया उसको चाहिए। तो जब चाहिए तो भाई ऐसा है कि भैया तुम ले लो और ये बार बार का अटैक बंद करो। हमारे एक तो हमारी सेना वैसे ही कमजोर, हमारे पास रॉयल ट्रेजरी के नाम पर कुछ भी नहीं, अब हम तुमसे लड़ने जाएंगे तो एक तो हमारी कमजोर सेना, कम लोग, उनकी भी और कमी हो जाएगी, मारे जाएंगे। ठीक है, दूसरा उस युद्ध में पैसे खर्च होंगे, एक तो हमारे पास वैसे ही पैसा नहीं, तो हमें अपने लोगों पर टैक्स बढ़ाना पड़ेगा और हमारी इकोनॉमिक स्थिति वैसे ही अच्छी नहीं। तो उसने, Ahmad Shah ने बीच का रास्ता क्या अपनाया, उसने कहा कि ऐसा है भैया, लड़ने से अच्छा है ये लो, तुमको जो चाहिए ले जाओ। तो क्या किया, तो लिखिएगा, लिखिए Ahmad Shah with a view to buy to buy peace, शांति खरीदने के नाम पर। तो शांति के बदले क्या करना पड़ेगा, आपको कुछ देना पड़ेगा। Peace and save Delhi from devastation devastation ceded Punjab and Multan to Abdali, Punjab and Multan to Abdali. तो इस तरह से क्या हुआ, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर का पंजाब भी क्या हुआ, मुगल साम्राज्य के हाथों से निकल गया। तो अब अगर आप मैप देखो तो आपको मैप में दिखेगा, ये देखिए लाहौर तक तो कौन था, न, नादिर शाह जीत ही चुका था लाहौर तक, तो Ahmad Shah अब्दाली का बाप नादिर शाह वो क्या था, वो तो जीत ही चुका था। और यहाँ से जब वो आगे बढ़ता है तो करनाल में युद्ध होता है, हार जाता है तो दिल्ली और इसके आसपास के एरिए को लूटता है, लूट कर वो वापस चला गया, लेकिन अपनी टेरिटरी को लाहौर तक ही सीमित रखता है, इसके आगे वो टेरिटरी नहीं बढ़ाता है। अब पर्सिया यानी ईरान का सुल्तान कौन है? Ahmad Shah अब्दाली। पहली बार अटैक करता है तो हार जाता है, दोबारा अटैक करता है तो कुछ लूटपाट करता है, तिबारा अटैक करता है तो भी पूरी सक्सेस नहीं मिल पाती। लेकिन जब ये बार बार अटैक कर रहा है तो ये कहीं ना कहीं इसके Ahmad Shah के दिमाग में वो नादिर शाह वाली प्लंडरिंग तो बैठी हुई है कि अगर हम हार गए और ये दिल्ली तक आ गया तो जिस तरह की प्लंडरिंग नादिर शाह ने किया था ये तो उससे भी भयानक करेगा, क्योंकि ये तो दो से तीन बार हार भी चुका है, तो ये तो पूरा बदला निकालेगा। तो ऐसा है भैया तुमको चाहिए क्या? तो ये कहा कि हमको पंजाब दे दो। तो ये कहा कि लो पंजाब, साथ में और क्या चाहिए? तो कहा मुल्तान, तो मुल्तान भी दे दिया। तो ये मुल्तान से लेकर ये पूरा हिस्सा, ये सिंध वगैरह, ये देखिए कांधार वगैरह इधर है, तो ये पूरा ऐसे करके ये वेस्ट पूरा पंजाब लगभग लगभग इतना पंजाब वगैरह दे दिया। किसके चला गया? ये हो गया पर्सियन अंपायर। और Mughal Empire अब इस पंजाब के नीचे छोटे से हिस्से में रह गया। तो अब Mughal Empire इतना ही रह गया था लगभग लगभग, क्योंकि इधर डेक्कन में निजाम आ चुके थे, इधर मालवा आ, में कौन आ चुका था? सादत खां ने इंडिपेंडेंट कर लिया था। इधर कौन था? तो आ, वो क्या कहते हैं बंगाल में आ, क्या नाम था उसका, मुर्शिद कुली खां, उसने इंडिपेंडेंट कर लिया था। तो अब जो मुगल एम्परर इस पूरे अफगानिस्तान से लेकर ये पूरा एरिया फैला हुआ था, वो अब सिर्फ इतने से एरिए में रह जाता है। मालवा भी बाद में अलग हो जाएगा, अभी थोड़ी देर में देखिएगा, तो ये मालवा भी अलग हो जाएगा, इधर अवध अलग हो ही चुका है, इधर बंगाल, इधर डेक्कन, तो और इधर गुजरात वगैरह अलग हो ही चुके थे। तो कुल मिला जुला कर ये थोड़ा सा जो आप एरिया देख रहे हो ये एनसीआर वाला रीजन, बस यही सब अब है क्या Mughal Empire Ahmad Shah वहीं तक सीमित है। तो इस तरह से पंजाब और मुल्तान Mughal Empire के हाथ से चला गया। नेक्स्ट पॉइंट लिखिए, लिखिए मराठाज Snatched, Maratha snatched the Malwa and Bundelkhand. तो क्या कहा कि अभी थोड़ी देर में मालवा और बुंदेलखंड भी चला जाएगा। तो हमने तो देख ही रखा था कि Aurangzeb के टाइम पर ही क्या था, इस एरिए में यहाँ पर क्या था, यहाँ पर मराठे आ चुके थे, गुजरात वगैरह उन्होंने और बाकी एरिया कंट्रोल कर लिया था। तो ये वाला मालवा का हिस्सा और इधर ये बुंदेलखंड का हिस्सा। तो जब ये दिल्ली एम्पायर इतना वीक हुआ तो इन मराठों ने क्या किया, ये मालवा और बुंदेलखंड को करके इतना बड़ा एम्पायर बना लिया। तो अब ये इतना, इधर क्या है, डेक्कन में ये पूरा ये निजाम है। डेक्कन में कौन है, निजाम है, ठीक है। यहाँ पर निजाम है, यहाँ पर ये इतने बड़े एरिए में कौन है, मराठा है। यहाँ अवध में ये लखनऊ, फैजाबाद ये सब मिलाकर कौन है, अवध है, सादत खां। यहाँ पर मुर्शिद कुली खां, ये पूरा ये बुंदेलखंड और ये गुजरात और ये सब मिलाकर कौन है, मराठा। और इधर वाले एरिए पे कौन है, निजाम। तो बचा क्या, और ये पंजाब जा ही चुका है, तो बचा क्या, इधर इधर राजपूत हैं जो अभी अपने आप को बस इनके फ्यूडेटरी के रूप में है, मनसब के रूप में। तो कुल मिला जुला कर Mughal Empire यही तो बचा, छोटा सा है ही, क्या बचा। हरियाणा थोड़ा बहुत ये जाट व रेबल ही कर चुके थे, लेकिन उनको किसी तरह मना उना के रखा गया था, तो तो टैक्स वगैरह मिल रहा था, रेवेन्यू तो था क्या, इतना सही तो Mughal Empire बचा। अब ये जो एनसीआर कह लीजिए, मुरादाबाद, मेरठ, ये सब, यही सब एरिया मिलाकर, आगरा वगैरह मिलाकर क्या था, Mughal Empire बचा था Ahmad Shah Ahmad Shah के टाइम तक, ठीक है। तो इस तरह से देखा जाए तो Mughal Empire का एक बहुत छोटा हिस्सा रह, रह गया। नेक्स्ट पॉइंट लिखिएगा, नेक्स्ट पॉइंट लिखिए, लिखिए Imad ul Mulk, Imad ul Mulk ousted the ousted the Wazir Safdar Jung, ousted the Wazir Safdar Jung and became Wazir. Safdar, S A F D A R, Safdar Jung. Imad ul Mulk ousted the Wazir Safdar Jung and became Wazir. अब यहाँ पर एक नया बंदा आ गया जिसका नाम है इमाद उल मुल्क। अब ये इमाद उल मुल्क के, के पीछे कहानी हमें नहीं जाननी, बस ये जाननी है कि इमाद उल मुल्क क्या था, एक नोबेल था और Ahmad Shah के टाइम पर जो वजीर था उसका नाम था सफदर जंग। Ahmad Shah के टाइम पर जो वजीर था उसका नाम था सफदर जंग। तो Ahmad Shah के वजीर सफदर जंग को हटाकर इमाद उल मुल्क खुद वजीर बन गया। इमाद उल मुल्क एक नोबेल था जिसने Ahmad Shah के वजीर सफदर जंग को दिल्ली से हटा दिया और खुद वजीर के पोस्ट पर आकर बैठ गया नोबेल्स के सपोर्ट से। और इसी इमाद उल मुल्क ने क्या किया, लिखिएगा, Ahmad Shah, Ahmad Shah was blinded and deposed by this new Wazir. और वो न्यू वजीर कौन है? इमाद उल मुल्क। तो सोचिए अब नोबेल इतने शक्तिशाली हो गए हैं कि वो एम्परर को गद्दी से हटाकर उनको अंधा करके उनको प्रिजन में डालकर उनकी हत्या करवा दे रहे हैं। ठीक है, तो इस तरह से Ahmad Shah का हो गया खात्मा। तो Ahmad Shah को उसके वजीर सफदरजंग को हटाकर एक नोबेल इमाद उल मुल्क वजीर बना और उसी वजीर ने Ahmad Shah को अंधा करके इम्प्रिजन्ड किया, यानी बंदी बनाया और वहीं पर उसकी हत्या करवा दी। वो जगह थी सलीमगढ़, अगर एग्जैक्ट देखा जाए तो वो जगह थी सलीमगढ़, पर वो हमें जानने की जरूरत नहीं है। तो इस तरह से Ahmad Shah का भी हो गया अंत। ठीक है, तो इस तरह से एक और मुगल सल्तन सुल्तान Ahmad Shah का अंत होता है। और अब इसके बाद नया सुल्तान आएगा आलमगीर सेकेंड। तो इसको हम लोग अब नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच। और जैसे जैसे आपको बताया जा रहा है, देखिए एक ही दिन में तो पूरी History ख़त्म नहीं होगी, थोड़ा स्लो अगर आपको लगे तो आप वीडियो को थोड़ा फास्ट करके देख लीजिए, लेकिन हाँ पहले एक बार वीडियो को नॉर्मल स्पीड से देखिए और उसके नोट्स बनाइए। और दोबारा अगर आपको लगे कि दोबारा देखने में या अगली बार देखने में आपको लगे कि स्लो है तो थोड़ा सा स्पीड बढ़ा कर देखिए, ताकि आपको चीज़ें एक एक जो डिटेल आपको पॉइंट बताए जा रहे हैं पिछले टॉपिक से जो एडअप करके, जो लॉजिक और रिलेशन बनाकर जो बताए जा रहे हैं, मेन वही चीज़ होती है कि अगर वो चीज़ आपकी टूटती है तो फिर आपके कंसेप्चुअल क्वेश्चंस गलत हो जाते हैं। इस वजह से आप जब थोड़ा सा स्पीड बढ़ाकर फास्ट फॉरवर्ड करके देखोगे या केवल वीडियो को सुनिएगा तो भी आपको वो चीज़ें याद होती चली जाएंगी। और जब बताया जा रहा है कि यहाँ पर मैंने ये चीज़ बताई है तो जाकर वहाँ पर उस वीडियो को और उस नोट्स को देखिए कि हाँ वहाँ पर ये चीज़ बताई गई और उसके साथ ये चीज़ रिलेट कर दी गई है। ठीक है, तो इस तरह से हमने लेटर मुगल का एक और सुल्तान Ahmad Shah को कंप्लीट कर लिया। अब इसके बाद हम लोग जाएंगे नेक्स्ट, जिसका नाम है आलमगीर सेकंड, उसको हम लोग नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। तब तक के लिए thank you very much and once again please like the videos, share the videos and subscribe the channel. Thank you very much. मिलते हैं एक और अच्छी क्लास में। Thank you very much.